अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. एक न्यू रेसिपी के साथ मैं आप सबको welcome कहती हूँ। आज मैं आपके साथ शेयर करने लगी हूँ बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही ख़स्ता बनने वाले namak pare, और इसको हम बग़ैर मैदा के बनाएंगे। इसको हम बनाएंगे आटे से। आम जो सिंपल हमारे घर में आटा मौजूद होता है उससे हम बनाएंगे और आप देखिएगा किस कदर ये ख़स्ता बनेंगे, किस कदर ये मज़ेदार बनेंगे। तो बहुत ही आसान सी रेसिपी है, कोई भी ट्रिकी प्रोसेस नहीं है। सारी टिप्स एंड ट्रिक्स आपके साथ शेयर करूँगी, तो आपने रेसिपी को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चलिए जल्दी से इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए होगा यहाँ पर आटा। ये गंदम का आम जो हम घर में आटा यूज़ करते हैं ये वो है। यहाँ पर मैंने आटा लिया है दो कप के बराबर और इसको सबसे पहले छान लेंगे। छान कर ही हमेशा जितनी भी रेसिपीज़ हैं उनको बनाना चाहिए ताकि जितनी भी डस्ट वगैरह है वो इसमें से निकल जाए। तो अच्छी तरह से मैं इसे छान लेती हूँ। तो अच्छी तरह से इसको मैंने छान लिया है और छानने के बाद ही आपने ये सारी रेसिपी बनानी है। ये प्रोसेस आपने बिल्कुल भी मिस नहीं करना। तो यहाँ पर मैंने इसे छान लिया है और अब इसमें मैं एक ख़ास इंग्रेडिएंट ऐड करूँगी जिससे namak pare बहुत ही ख़स्ता बनेंगे, और वो है सूजी। सूजी यहाँ पर मैंने ली है फोर टेबल स्पून के बराबर और ये बिल्कुल बारीक वाली सूजी है। अगर आपके पास मोटी सूजी मौजूद हो तो आपने ग्राइंडर में डालना है उसको और एक दफ़ा से चला लीजिएगा तो वो बिल्कुल ही बारीक हो जाएगी, वो ऐड कर दीजिएगा। ये बहुत ही ख़स्ता namak pare बनाने में मदद देगी क्योंकि आटा जो है वो थोड़ा सा नरम पड़ जाता है। जब सूजी ऐड करेंगे तो ख़स्ता बनेंगे namak pare. इसमें ऐड कर देंगे अजवाइन, और अगर आप ये स्किप करना चाहें तो फिर आप ज़ीरा ऐड कर लीजिएगा। और इसमें ऐड कर देंगे नमक। नमक अकॉर्डिंग टू your test है। namak pare में थोड़ा सा नमक तेज़ ही होता है। और बस इस तरह से मिक्स करते जाएंगे। और ऑयल लिया है यहाँ पर मैंने तकरीबन फाइव टेबल स्पून के बराबर, और इस तरह से इस तरह से मिक्स करते जाएंगे। अच्छा, मिक्सिंग के दौरान आपने बिल्कुल हल्का हाथ रखना है और इस तरह से क्रम से बनाने हैं। अगर आप सख्ती से करेंगे तो फिर डो भी बहुत ही सख्त बनती जाएगी, मोम अच्छी नहीं बनेगी। तो यहाँ पर देखिए मैं मिक्सिंग कर रही हूँ बहुत अच्छे से। समटाइम्स इस तरह से होता है कि घर में मैदा मौजूद नहीं होता, और अगर मैदा मौजूद नहीं है तो आप आटे से बहुत ही मज़ेदार से ये स्नैक्स बना सकते हैं। बहुत ही ख़स्ता बनेंगे और namak pare तो वैसे भी हर एक को ही पसंद होते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर इसकी मुट्ठी बनना स्टार्ट हो गई है। इस तरह से जब आपको लगे कि बिल्कुल आसानी से मुट्ठी बनना स्टार्ट हो चुकी है तो समझिए बहुत ही परफेक्ट सी इसकी मोम रेडी हो गई है। तो बस हमने इसको अब रेडी कर लेना है पानी डालने के लिए। तो थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड करते जाएंगे, एकदम से ज़्यादा पानी ऐड नहीं कीजिएगा। और इसको थोड़ा सा हमने हार्ड ही गूंदना है, इसको सॉफ्ट नहीं रखिएगा क्योंकि हमने इसको स्टे करवाना है तकरीबन बीस मिनट के लिए, और बीस मिनट के दौरान ही ये बिल्कुल परफेक्ट सी सेट हो जाएगी इसकी डो। तो थोड़ा थोड़ा करके मैंने पानी ऐड कर लिया था और इसको गूंद लिया था। और आपने ये देखना है कि इतना हार्ड हो कि जब हम इसमें उंगली प्रेस करें अंदर की तरफ तो थोड़ा सा हमें हार्ड लगे, यानी कि एकदम से बिल्कुल सॉफ्ट ना हो, थोड़ा सा हार्ड होगा तो अच्छे से namak pare बनेंगे और फूले फूले बनेंगे। तो इसको मैं रख दूंगी तकरीबन बीस मिनट के लिए।
और यहाँ पर देखिए 20 मिनट गुजर चुके थे, मैंने इसको सेट कर लिया है, कवर करके रखा था, आपने भी कवर करके ही रखना है। इस तरह से रोल आउट कर लेंगे और इसकी मैं फर्दर कटिंग कर लूँगी, छोटे छोटे पेड़े बना लेंगे। तो यहाँ पर मैं इसके फोर पार्ट्स कर लूँगी और अगर आप छोटे पेड़े कर लेंगे इसके तो क्या होगा कि हैंडल करना आसान रहेगा और बेलने में भी आसानी रहेगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसको कट कर लिया है और इसके बाद मैं इसको बेल लूँगी। सिंपल सा ही बेलना है, कोई भी हमने लेयरिंग वगैरह नहीं देनी। और आप देख सकते हैं कि मैंने कोई भी यहाँ पर मैदा वगैरह डस्ट नहीं किया, सिंपली इसको बेल लूँगी क्योंकि ये बहुत ही ईजी है बेलना। इसमें हमने ऑयल ऐड किया हुआ है तो बिल्कुल भी नहीं चिपकेगा। अगर आपसे थोड़ा बहुत चिपके तो आप बेशक डस्ट कर लीजिएगा, मैदा कोई इशू नहीं होगा। तो यहाँ पर आपने इसकी पतली सी रोटी बेलनी है। आमतौर पर जिस तरह से रोटी बनाई जाती है उससे भी बहुत ही बारीक, जितना बारीक रखेंगे उतने ही खस्ता बनेंगे namak pare और बहुत ही खाने में क्रिस्पी बनेंगे। तो इसको मैं बेल लेती हूँ। तो इसी दौरान में अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो काइंडली मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। अब इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो सिंपल सी कटिंग है, स्ट्रेट से आपने पहले लाइंस लगानी है। आप जितनी भी थिकनेस करना चाहें और जितना भी आपने रखना है बड़ा या छोटा नमक पारा, उस हिसाब से कट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने इसकी कटिंग कर ली है। पहले स्ट्रेट लाइन्स लगाऊंगी, उसके बाद मैं इसकी तिरछी लाइन्स लगाऊंगी, तो एक परफेक्ट सी डायमंड सी शेप बनती जाएगी और हमारे जो namak pare हैं वो रेडी हो जाएंगे। और अब नाइफ को इस साइड पर रखेंगे और इस तरह से इसकी कटिंग कर लेंगे। बहुत ही क्रिस्पी से ये teatime snacks हैं। शाम के टाइम जिस तरह से चाय बनती है उसके साथ अगर ये फटाफट से बना लिए जाएं तो चाय का मज़ा भी दोबाला हो जाएगा और टीवी देखते हुए भी आप इनको एंजॉय कर सकते हैं। और इनको मैं अलग करके इकट्ठा ही फ्राई कर लूँगी, कोई भी एक एक करके हमने ऐड नहीं करना। देखिए कितनी प्यारी शेप आई है और आगे जो फ्राइंग का प्रोसेस है वो आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। तो यहाँ पर मैं इनको अलग कर लेती हूँ। तो देखिए कितने परफेक्ट से हमारे namak pare बिल्कुल रेडी हो गए हैं और इजीली ही अलग हो रहे हैं। मैंने कोई भी यहाँ पर डस्ट नहीं किया हुआ मैदा या कुछ भी। और कितनी प्यारी सी इनकी शेप आई है। आप चाहें तो छोटे साइज़ में भी इनको कट कर सकते हैं, आप पर डिपेंड करता है। चलिए जल्दी से इनको फ्राई कर लेते हैं। तो ऑयल गर्म करने के लिए रखा हुआ है और एक साथ ही इनको हमने डाल देना है और फ्राई करना स्टार्ट कर देना है। बस आपने यहाँ पर एक स्टेनर लेना है और स्टेनर की मदद से इसको अच्छी तरह से प्रेस करते जाना है। जितना आप अच्छे से प्रेस करेंगे तो ये फूल कर ऊपर को आना स्टार्ट हो जाएंगे और तकरीबन तीन से चार मिनट लगेंगे और इसी में ये बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो जाएंगे। बहुत अच्छे से प्रेस कीजिएगा, जिस तरह से मैं कर रही हूँ सेम उसी तरह से, तो ये बहुत ही फूले फूले बनेंगे, बहुत ही खस्ता बनेंगे और आप इसे एक महीने तक स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो देखिएगा कितने ज़बरदस्त ये हमारे namak pare बनने वाले हैं।
तो देखिए कितने अच्छे से ये फूलना स्टार्ट हो चुके हैं और बहुत ही परफेक्ट सा इनको कलर दे देना है। इसको ज़्यादा डार्क नहीं किया जाता और बस इसी तरह हिला हिला कर इनको हमने फ्राई कर लेना है। तो बहुत ही अच्छा सा कलर आना स्टार्ट हो चुका है। बस अब हम इन्हें निकाल लेंगे और देखिएगा कि कितने ज़बरदस्त और ख़स्ता बनेंगे। इनको आप जैसे ही रखेंगे थोड़ी देर के लिए तो ये और ज़्यादा ख़स्ता हो जाते हैं जैसे ही ठंडे होते हैं और खाने में बहुत ही टेस्टी लगेंगे और जो इसमें अजवाइन का फ्लेवर है वो बहुत ही अमेजिंग लगेगा। तो यहाँ पर मैं इनको अच्छी तरह से प्रेस कर कर के फ्राई कर रही हूँ। तो तकरीबन मुझे इसको फ्राई करते हुए चार से पाँच मिनट लगे हैं और जो फ्लेम है वो मीडियम टू हाई की तरफ है। लो फ्लेम आपने बिल्कुल भी नहीं करनी, इसको मीडियम टू हाई की तरफ ही रखिएगा। और देखिए कितना परफेक्ट सा कलर आ चुका है, कितने फूले फूले हमारे और ख़स्ता से namak pare रेडी हो चुके हैं। इनको निकाल लेते हैं हम फटाफट से। तो आपका जब भी दिल करे कुछ भी मज़ेदार सा खाने का, बहुत ही सिंपल, आसान और बहुत ही सस्ता सा खाने का, तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और इसके जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं हमारे घर में हर वक्त ही अवेलेबल होते हैं, तो आप फटाफट से इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कितने ये खस्ता बने हैं और खाने में तो बहुत ही मज़ेदार लगेंगे। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो काइंडली सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोज़ के सारे नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। Thanks for watching. अल्लाह हाफिज़।